Excel tips and tricks part two. आपने अक्सर देखा होगा जब भी आप कोई डेटा सेलेक्ट करते हैं, कंट्रोल सी करके इसे कॉपी करते हैं, नई शीट में जाने के बाद जब उसे आप पेस्ट करते हैं तो आपके पास एक दो तीन चार पाँच ऑप्शंस आ रही होती हैं। तो पहली ऑप्शन का मतलब है कि सेम फॉर्मेट जो है उसे पेस्ट करते हैं, दूसरी का मतलब है कि सिर्फ वैल्यूज़ करें, तीसरी का मतलब है कि वहाँ के सिर्फ फॉर्मूले करें, और चौथी का मतलब है इसको एज ए फॉर्मेटिंग हम यहाँ पे पेस्ट करते थे, सिर्फ फॉर्मेटिंग उस टेबल की। हम यहाँ पे अब पहली पेस्ट करते हैं तो देखें जो फंक्शन पिछली शीट के थे वो सारे के सारे वैसे ही यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इसको वैल्यूज़ पेस्ट करते हैं तो सिर्फ वैल्यूज़ आएंगी। वैल्यूज़ का मतलब है कि सारी की सारी चीज़ें जो हैं वैसे वैल्यू की तरह आ गई हैं। हम क्या करते हैं, अब ये देखें जो ऑर्डर डेट थी हमारे पास यहाँ पे इस तरीके से है और यहाँ पे डिफरेंट तरीके से है। पहली बात तो ये कि हमें डाटा ऐसे पेस्ट करना चाहिए, लेकिन अगर नहीं भी पेस्ट किया तो हम डेट का ऑर्डर कैसे चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने डाटा को सिलेक्ट करके इस कॉलम को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाने के बाद इसको शॉर्ट डेट कर देना है, तो ये देखिए डेट उसमें ट्रांसफ़र हो जाएगी। आप इसको एक शॉर्टकट के थ्रू भी कर सकते हैं जिसका नाम है आल्ट, फिर उसके बाद आपने दबाना है एच, एच के बाद एन दबाना है और देखिए वो हाईलाइट हो जाएगा। फिर वहाँ पे लिख देना शॉर्ट डेट, एंटर कर देना, ठीक है। तो आप ये देखें तो इस तरीके से आपके पास ये आ रहा है। अब मैं दोबारा से शॉर्टकट लगाता हूँ, आप देखिएगा आल्ट एच एन, तो ये यहाँ पे हाईलाइट हो गया, यहाँ पे लिख देना शॉर्ट डेट, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कन्वर्ट हो गया। Next one.